वेलकम टू दीमा चैनल फ्रेंट्स आज हम बेकरी में कैसे चोकलेट शिप्स केक बनाई जाती है उसकी फूल मेकिंग देखने वाले हैं जिसमें स्पॉंज ब्रेट से लेके केक डेकरोशन तक के सारे स्टेप्स में आपको दिखाने वाला हूँ इसलिए आज हम आये हैं ममम स्वीट सॉप में जो कि एक लाइव केक शॉप है चलिए बिना किसी देरी केक केक की मेकिंग शूरू करते है यहां पर भाईया ने केक का बेस बनाने के लिए चोकलेट फ्रेवर का स्पॉंज ब्रेड लिया है इसको उन्होंने मोल्ड से निकल दि दिया है और फिर उसके बाद इसको वो राउंड सेफ में कट करने वाले हैं यहां पर हमारी केक तीन लियर्स की बनने वाली है जिसको वाईया ने अल्लेडी कट कर दिया है अभी जो बेस के उपर वो स्प्रे कर रहे है वो शुगर सीरप है जिससे केक अंदर से और भी ज्यादा सॉप्ट लगती है केक को लेयर्स में बनाने के लिए जो वीप क्रूम चाहिए वो आ चुकी है जिसमें भाईया ने अभी चौकलेट ट्रफल डाला है और उपर से आ गए है डार्क एंड वाइट चौकलेट चिप्स और साथी में थोड़े बटर स्कॉच के नट्स भी डाल दिये इसको अच्छे से मिक्स होते ही केक की लेयरिंग कर देंगे और इसको बाद में फीर से चौकलेट वीप्रियू से कवरब करने वाले है वीडियो के निचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे चैनल के इंस्टाग्राम और फेस्बूक पेज की लिंक अवेलेबल है तो जाओ और उसको फॉलो कर लो जहां पे आपको डिफरेंट टाप्स की रेसीपी और पूरे इंडिया का सबसे बेस ट्रीट फूड कंटेंड देखने का मिलेगा तो जाइए और जल्दी से फॉलो कर लीजिए करू — झाल 2ाउ हॉरे बेसा ट्रुटी मैं रहां प्रुडरों यहां पर बाईया ने काटे वाले पैडल की मदल से जो ग्रीब बनाई है वो इसलिए जो डेकोरेशन में चॉकलेट जिप्स लगने वाली है वो केक पे अच्छे से चीपक पाएगी जैसा कि हम जानते हैं कि यह चॉकलेट केक है तो ओवियसले इसके ऊपर चॉकलेट सीरफ से ही बढ़िया वाला डेकोरेशन होने वाला है तो चलिए देखते हैं कि यह बैया कैसे करते हैं अब आप देख सकते हैं कि वाईया अब इस केक का फाइनल डेकोरेशन कर रहा है जिसमें यह केक पे बहुत सारी कॉन्टिटी में चोकलेट स्प्स लगा रहा है इसको लगा तो ही अमारी केक फाइनली बनके तयार हो जाएगी जो कि मुझे तो बहुत ही टेस्ट ही लग रह आप कमेंट बॉक्स में आपका ओपीनियन में दे सकते हैं कि आपको यह वीडियो और केक कैसी लगी बहुत कि लग देख पर बताने ही जो में आपको बीज़न भीशर के कैसी ही जो प्टो को किल्क हैं यहां पर भाईया हमें क्रीम से कैसे फ्लावर बनता है वह दिखा रहे है जो बच्चों का और शायद हम सब का बहुत ही फैबरिट है और आप देख सकते हैं कि फ्लावर पर भाईया ने फूड कलर स्प्रे करके इसको बहुत ही ब्यूटिफुल बना दिया है और यहां पर येलो शीड में ये बहुत ही अच्छा लग रहा है हमें नीचे कॉमेंट करके बताईए कि क्या कभी आपने पहले देखा रहा कि ये फ्लावर कैसे बनते है अगर आपको ये केक मेकिंग वीडियो पॉसंद आईए तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्रेब करना ना कि इस वीडियो के नीचे डिस्कृप्स बोक्स में मैं शॉप का एड्रेस दे रहा हूं आप कभी भी यहां पर आ सकते हो और यहां पर आपको बहुत सारी वैरेटिक के स्वीर्स और फरसान मिलेंगे जो यहां पर बहुत ही फैमस है तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो मे मेरे साथी इस वीडियो के एंतक बने रहने के लिए धन्यवाद